सो हेलो बच्चों, आज की इस सेशन में हम surface area and volumes class tenth उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस करने वाले हैं और देखेंगे कि इस चैप्टर से जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उनका लेवल क्या है, उनका स्टैंडर्ड क्या है और आपकी प्रिपरेशन का लेवल कितना है, आप उन क्वेश्चंस को, board के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। तो ये एक सेल्फ एनालिसिस भी है, खुद का एनालिसिस भी है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस भी है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से बिना टाइम वेस्ट किए। सो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, देखो हमारा क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि three cubes each of of side six centimetre each are joined. देखो तीन क्यूब्स हैं और तीनों क्यूब्स की जो साइड्स हैं वो सिक्स सेंटीमीटर की हैं, ठीक है, फर्स्ट की भी, सेकंड की भी, थर्ड की भी। तो टोटल Surface Area, अब इन्हें मिलाने से देखो क्यूबाइड बन रहा है, तो टोटल Surface Area बताना है आ, कितना हो जाएगा हमारा, ठीक है। देखो सबसे पहले तो यहाँ पर ध्यान दो, जब हम क्यूब्स को आ, मिलाएँगे तो एक हो जाएगी हमारी लेंथ, ठीक है, एक हो जाएगी हमारी लेंथ, लेंथ कितनी हो जाएगी, ये सिक्स है, फिर ये सिक्स है, ये सिक्स है, तो लेंथ हो जाएगी हमारी एटीन, ठीक है। ब्रेथ की अगर हम बात करें तो ब्रेथ रहने वाली है सिक्स, और हाइट की अगर हम बात करें, हाइट भी कितनी रहने वाली है, सिक्स रहने वाली है यहाँ पर। क्लियर हुआ, लेंथ हमारी चेंज हो गई बस, ठीक है। अब देखो क्यूबाइड का जो फॉर्मूला होता है, Surface Area of cuboid, उसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, Surface Area of cuboid, उसका फॉर्मूला क्या होता है, twice of L into B plus B into H plus H into L, ये फॉर्मूला होता है। तो फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, तो लेंथ कितनी है एटीन, ब्रेथ कितनी है सिक्स, प्लस ब्रेथ कितनी है six into six, plus height कितनी है सिक्स, लेंथ कितनी है एटीन। तो इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा टू, एटीन सिक्स कितना होता है वन जीरो एट, ठीक है, one hundred eight plus six six कितना होता है थर्टी सिक्स, एटीन सिक्स कितना होता है वन जीरो एट। इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा वन जीरो एट और वन जीरो एट कितना हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन, और टू हंड्रेड सिक्सटीन में अगर थर्टी सिक्स ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड एंड फिफ्टी टू, और टू हंड्रेड फिफ्टी टू का अगर हम डबल करते हैं तो कितना आ जाएगा फाइव जीरो फोर। सब सेंटीमीटर में था तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगी यूनिट, तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। देखो कितना इजीली हमने इसका आंसर निकाल लिया। ऐसे ही एक नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि a wooden article was made by scooping out a hemisphere from each end of a solid cylinder. देखो क्या किया हमने, ये जो सॉलिड सिलेंडर है, ठीक है, इसको हमने क्या किया, यहाँ से इस तरह से एक हेमिस्फेयर की फॉर्म में इसको कट कर दिया। तो ये जो शेडेड पोर्शन है, ये पोर्शन हमने कट करके बाहर निकाल दिया, और बाहर निकालने के बाद जो है हमारे पास बचेगा ये वो वुडन आर्टिकल है। बोल रखा है कि अगर इस सिलेंडर की हाइट कितनी है, सिलेंडर की हाइट हमें दे रखी है टेन सेंटीमीटर, तो सिलेंडर की जो हाइट है ये हमें दे रखा है टेन सेंटीमीटर। तो हमें बताना है कि इसके बेस की जो रेडियस है वो थ्री पॉइंट फाइव है, तो ये जो है वो थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है।
तो बताना है टोटल Surface Area कितना हो जाएगा आर्टिकल का। देखो एक चीज तो क्लियर है कि जो यहाँ पर total Surface Area of article है, ठीक है, total Surface Area of article ये किसके बराबर रहने वाला है, ये बराबर रहेगा, ठीक है, curved Surface Area of cylinder, पहले जो सिलेंडर हमें अवेलेबल था उसका एरिया, उसमें से क्या करो, माइनस कर दो दो हेमिस्फेयर का एरिया, तो minus two into curved Surface Area of hemisphere, इतना ही तो कर सकते हैं क्योंकि हमसे Surface Area के बारे में पूछा जा रहा है ना। तो सरफेस का, सॉरी, सिलेंडर का कर्व्ड Surface Area कितना होता है, सिलेंडर का कर्व्ड Surface Area होता है टू पाई आर एच, इसमें से हमें माइनस करना है, एक second. A wooden article was made by scooping out a hemisphere from each end of a solid cylinder. ठीक है, if the height of the cylinder is 10 centimeter base, find the total surface area of the article. अच्छा देखो एक चीज यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे हमसे वॉल्यूम की बात नहीं हो रही है जो हम माइनस कर रहे हैं, हमसे टोटल Surface Area पूछा है। तो टोटल Surface Area क्या होगा, एक तो इस सिलेंडर का Surface Area होगा और प्लस ये हेमिस्फेयर, ये वाला Surface Area भी तो कैलकुलेट करेंगे, तो ये किसका Surface Area है, हेमिस्फेयर का, तो इसको भी ऐड करना है और प्लस इसको भी ऐड करना है नीचे वाले सरफेस हेमिस्फेयर को, तो यहाँ पे प्लस का साइन आएगा। और हेमिस्फेयर का एरिया कितना होता है, curved Surface Area two pi R square, ठीक है, टू पाई आर स्क्वायर। देखो वॉल्यूम निकालनी होती तो हम माइनस कर देते क्योंकि वो पोर्शन होलो है, बट उसका कर्व्ड Surface Area निकालना है तो फिर तो प्लस ही करना पड़ेगा ना, क्योंकि Surface Area में वो भी तो कवर्ड होगा जहाँ से हेमिस्फेयर कटा है। वो जो उसने हेमिस्फेयर कटने के बाद शेप ली होगी उसका एरिया भी तो काउंट करना है, तो वो हेमिस्फेयर का एरिया से ही निकलेगा फॉर्मूला, है ना। तो देखो यहाँ से कुछ कॉमन आ सकता है, तो यहाँ से देखो टू पाई आर एच और ये टू टू जा फोर पाई आर स्क्वायर, क्या कॉमन आ रहा है यहाँ से, यहाँ से टू पाई आर कॉमन आ रहा है, तो ये बचेगा एच प्लस टू आर, ये बचने वाला है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक न्यू स्लाइड ले लेते हैं, और ये कितना आ रहा है, two pi R H plus two R, तो two pi R H plus two R. और देखो हाइट कितनी दे रखी है, हाइट हमें दे रखी है कितनी, टेन, और रेडियस दे रखी है कितनी, थ्री पॉइंट फाइव। वैल्यूज पुट करते हैं, आंसर आ जाएगा। So two into twenty two by seven, radius है थ्री पॉइंट फाइव मतलब थर्टी फाइव बाई टेन, हाइट कितनी है थ्री पॉइंट फाइव, सॉरी हाइट है टेन, और टू इंटू आर, तो टू इंटू थ्री पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा सेवन। तो देखो सेवन वन जा सेवन फाइव जा फाइव वन जा फाइव टू जा, और टू से टू कैंसिल, तो ये आ गया ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई सेवनटीन, और ट्वेंटी टू की मल्टीप्लाई अगर सेवनटीन में करेंगे तो कितना आता है three seventy four centimetre पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है।
सो आई होप इतना क्लियर हो गया होगा, ठीक है, कैसे इस तरह के क्वेश्चन को किया जाता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास कि from a solid cylinder of height 20 centimetre, एक सॉलिड सिलेंडर है जिसकी हाइट है 20 सेंटीमीटर और उसका डायमीटर है 12 सेंटीमीटर, ठीक है। हाइट कितनी है 20 सेंटीमीटर और डायमीटर कितना है, यहाँ पर लिख लेते हैं जो जो गिवन है। देखो इंफॉर्मेशन, जो जो इंफॉर्मेशन गिवन है उसको हम लिख लेते हैं। हाइट दे रखी है 20 सेंटीमीटर और डायमीटर मतलब रेडियस दे रखी है 6 सेंटीमीटर, ठीक है। अब conical cavity of height 8 centimetre and radius is hollowed out. तो हमने क्या किया है, देखो ये है वो सॉलिड सिलेंडर, ये है वो सॉलिड सिलेंडर, ठीक है, ये है वो सॉलिड सिलेंडर। अभी सॉलिड सिलेंडर की हमें हाइट दे रखी है कितनी, 20। इस सॉलिड सिलेंडर की हमें हाइट दे रखी है 20 और डायमीटर दे रखा है 12। बोल रखे हैं इसके अंदर एक कॉनिकल कैविटी हमने क्या की, आ, बनाई। तो कॉनिकल कैविटी का मतलब है ये इस तरह का हमने पोर्शन इस तरह से कट करके बाहर निकाल दिया, ये कोन की शेप में कट करके बाहर निकाल दिया। तो हमें बताना है अब ये होलो हो गया इतना कोन की शेप में, तो अब टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा रिमेनिंग पार्ट का। देखो जब भी कोन की बात होगी तो यहाँ पर स्लैंट हाइट की भी बात होती है। स्लैंट हाइट ये होती है एल, ठीक है, ये हमारी हाइट आ गई 20 और ये हमारा हो गया 6, तो ये 20 है ये 6 है, तो एल निकालना है तो एल का फॉर्मूला क्या होता है, एल स्क्वायर बराबर 20 स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर मतलब 6 स्क्वायर। तो 20 का स्क्वायर कितना होता है 400, 6 का स्क्वायर होता है 36। कुछ गड़बड़ की क्या, हाइट तो 20 है, अरे यार हो गया गड़बड़, देखो थोड़ा सा गलत कर दिया हमने। ये जो कोन है ना ये पूरा थोड़ी ना कट किया है, ये कोन जो है ये हमने पूरा कट नहीं किया है, इसको मिटा दो। ये कोन कुछ इस तरह से कट हो रहा है, देखो मैं बना देता हूँ इनफैक्ट। ये कोन, कोन की जो रेडियस है वो तो 6 सेंटीमीटर ही है, तो कोन जो है बस इतना कट हो रहा है, इतना इतना कट हो रहा है कोन, ठीक है, पूरा नीचे तक कट नहीं हो रहा है। क्यों, कैसे पता चला, क्योंकि उन्होंने हमें बोल रखा है कि जो कोन की हाइट है, कोन की जो हाइट है ये दे रखी है हमें कितना, 8 सेंटीमीटर, और ये जो 20 है ये पूरी हाइट है सिलेंडर की, तो पूरी डेप्थ तक उसको कट नहीं किया है, सिर्फ 8 सेंटीमीटर हाइट तक कट किया है, और रेडियस तो 6 ही है कोन की, ठीक है, ये जो रेडियस है ये 6 ही है, तो हमें क्या निकालनी है? सलांट हाइट निकालनी है, ठीक है? ये हाइट दे रखी है एट ये दे रखी है सिक्स तो सलांट हाइट कितनी आ जाएगी? तो एट स्क्वायर सिक्सटी फोर और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स तो ये आ जाएगा हंड्रेड मतलब टेन तो स्लांट हाइट क्या होती है? देखो यहाँ पर दोबारा कर लेते हैं। एल स्क्वायर होता है H square plus R square तो एल स्क्वायर निकालना है तो हाइट कितनी है? एट तो एट का स्क्वायर प्लस रेडियस कितनी है? सिक्स तो एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर और आर स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स तो एल स्क्वायर आ गया कितना? हंड्रेड तो यहाँ से एल आ गया टेन तो स्लांट हाइट आ गई टेन सेंटीमीटर। अब हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है रिमेनिंग सॉलिड का। तो टोटल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा? देखो, टोटल सरफेस एरिया सॉलिड का क्या हो जाएगा? सबसे पहले तो सरफेस एरिया ऑफ़ कोन निकालो, ठीक है? ये वाला सरफेस एरिया निकालेंगे हम सबसे पहले। देखो मैं बना के दिखा देता हूँ, फिर आप ध्यान देना। हम ये वाला सरफेस एरिया निकाल रहे हैं, ये वाला, ठीक है? जब कोन यहाँ से कट करके निकालेंगे तो यहाँ पर भी तो एक सरफेस दिखना शुरू हो जाएगा ना हमें, उसका एरिया निकाल रहे उसका एरिया निकालने के बाद हम क्या करेंगे? हम उसका सरफेस एरिया निकालने के बाद हम इसमें निकालने वाले हैं सिलेंडर का surface area, curved surface area of cylinder. यहाँ पे सिलेंडर ही बना देता हूँ, cylinder. Curved surface of cylinder निकालने के बाद हम निकालेंगे curved surface area of circle, जो ऊपर सर्कल बनेगा, ठीक है? तो फिर हमने ये सिलेंडर का कर्व्ड सरफेस एरिया निकाला और उसके बाद जो ऊपर सर्कल बन रहा है उस ये ये वाला सर्कल, सॉरी ऊपर तो खाली हो गया, नीचे जो सर्कल है उसका सरफेस एरिया निकालेंगे। तो ये है सिलेंडर का सरफेस एरिया, ये है कोन का कर्व्ड सरफेस एरिया, ये है सर्कल का। तीनों को ऐड करेंगे तब हमें रिमेनिंग आर्टिकल का, रिमेनिंग सॉलिड का कर्व्ड सरफेस एरिया मिल जाएगा, टोटल सरफेस एरिया। तो सॉल्व करते हैं इसको फटाफट, ठीक है? <clears throat> सॉल्व कैसे करेंगे? Curved surface area of cone कितना होता है formula? Pi R L. Curved surface area of cylinder कितना होता है? Pi R, sorry two pi R H. और curved surface area of circle कितना होता है? पाई आर स्क्वायर. फटाफट फटाफट इसको सॉल्व करते हैं। पाई आर कॉमन ले लेते हैं, बचेगा एल, ठीक है, बचेगा टू एच और बचेगा एच आर, सॉरी आर ही बचेगा ना, पाई आर तो कॉमन ले लिया आर. इसको सॉल्व करते हैं, पाई की वैल्यू कितनी है? Twenty two by seven, radius हमें दे रखी है कितनी है? सिक्स, एल दे रखा है टेन और टू इंटू हाइट, हाइट किसकी है? सिलेंडर की, तो टू इंटू टेन कितना हो जाएगा? फोर्टी, रेडियस कितनी है? सिक्स, सॉल्व कर दो इसको तो ये हो जाएगा कितना? सिक्स टू जा ट्वेल्व, वन के लिए thirteen, one thirty two by seven और ये फिफ्टी सिक्स, तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स होता है, तो एट टू जा सिक्सटीन का six, one carry, eight three जा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव का five, two carry, eight one जा एट, नाइन टेन, तो one zero five six centimetre square हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से करना है क्वेश्चन सॉल्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरह से पूछ रखा है? बोल रखा है the volume of a right circular cone whose area of the base is 156 centimetre square, ठीक है।
The volume of a right circular cone तो राइट सर्कुलर कोन की जो वॉल्यूम होती है वो उसका फॉर्मूला क्या होता है? One upon three pi r square h ये होता है राइट सर्कुलर कोन की वॉल्यूम का formula one upon three pi r square h बताना है हमें कितना होगा, इसकी वैल्यू बतानी है और हमें बोल रखा है एरिया ऑफ़ द बेस देखो जो राइट सर्कुलर कोन होता है इस तरह से, इसका जो बेस होता है वो क्या सर्कुलर शेप का होता है? तो इसका मतलब पाई आर स्क्वायर की वैल्यू हमको दे रखी है 156 सेंटीमीटर स्क्वायर और हाइट की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी? 8 तो हम यहाँ से आर निकाल लेते हैं फटाफट, चलो। आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी? आर स्क्वायर आ जाएगा 156 अपॉन पाई मतलब 22 बाई सेवन ठीक है? तो अच्छा देखो हम इतना करने की ज़रूरत ही क्या है? देखो पाई आर स्क्वायर की वैल्यू 156 दे तो रखी तो हम आंसर निकालते हैं direct one upon three pi r square की वैल्यू दे रखी है 156 और हाइट दे रखी है हमें कितनी? 8 इसको सॉल्व कर लो। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री टू जा सिक्स, एट टू जा सिक्सटीन, वन कैरी एट फाइव जा फोर्टी फोर्टी वन। तो four one six centimetre cube हमारा आंसर आ गया। मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। कितना इजी क्वेश्चन है ना? देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रखा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है Water in a river which is 3 meter deep and 40 meter wide is flowing at the rate of 2 kilometer per hour. एक रिवर है जो 3 मीटर डीप है, ठीक है 3 मीटर गहरी है और 40 मीटर चौड़ी है। उसमें जो पानी फ्लो हो रहा है वो 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से फ्लो हो रहा है। How much water will fall into the sea in two minutes तो टू मिनट्स में समुद्र में कितना पानी गिरा देगी रिवर देखो, सीधी सी बात है, सबसे पहले तो हम ये निकाल लेते हैं रिवर जो है उसका एरिया कितना है एरिया ऑफ़ रिवर अब ये रेक्टेंगल शेप की है तो इसको हम एल इंटू बी कर लेते हैं थ्री इंटू फोर्टी तो कितना हो जाएगा? वन ट्वेंटी मीटर में है तो मीटर स्क्वायर तो रिवर का एरिया इतना है, ठीक है? और बह किस रेट से रही है वो? रेट ऑफ़ फ्लोइंग तो वो है टू किलोमीटर पर आवर तो टू किलोमीटर का मतलब होता है थाउज़ेंड है ना? तो two thousand metre per hour और वन आवर में कितने मिनट होते हैं? सिक्सटी मिनट्स इस रेट से वो बह रही है। इसको जरा कैंसिल कर लेते हैं तो यह आ जाएगा hundred by three metre per minute के हिसाब से वो बह रही है, ठीक है? क्योंकि हमें मिनट में ही पूछ रखा है तो हम मिनट में ही निकाल रहे हैं, ठीक है? तो अगर वो एक मिनट में hundred by three metre flow कर रही है तो दो मिनट में वो कितना फ्लो करेगी? तो दो मिनट में वो two hundred by three metre flow करेगी। खुद ही सोचो ना, रेट ऑफ़ फ्लोइंग क्या है? Hundred by three metre per minute. तो एक मिनट में वो hundred by three metre flow कर रही है तो दो मिनट में वो कितना फ्लो करेगी? Two hundred by three metre flow करेगी। इतना क्लियर हुआ?
तो एक मिनट में वो इतने मीटर फ्लो कर रही है और एरिया कितना है उसका 120 तो water fall into the sea निकालना है अगर water fall into the sea वो कितना आ जाएगा? दो मिनट में वो कितना मीटर बहेगी? 200 बाई थ्री और एरिया कितना है उसका? 120 तो सॉल्व कर लो इसको, ये 40 आ जाएगा तो ये आ जाएगा हमारा लगभग लगभग कितना आ जाएगा? 8000 है ना? 8000 मीटर क्यूब पानी जो है वो समुद्र में चला जाएगा दो मिनट के अंदर अंदर। क्लियर हुआ? क्योंकि उसका एरिया कितना पानी है? 120 मीटर स्क्वायर पानी लेके चल रही है वो। दो मिनट तक वो 100 बाई थ्री मीटर फ्लो कर जाएगी। तो इतने में कितना पानी आ जाएगा? 8000 मीटर क्यूब। क्लियर हुआ? सो इस तरह से हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि the volume of right circular cylinder, ठीक है, with its height equal to its radius. देखो राइट सर्कुलर सिलेंडर जो होता है उसकी जो वॉल्यूम होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है? वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच. कितना फॉर्मूला होता है? पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो इसकी ये फॉर्मूला हमें दे रखा है। वॉल्यूम कितनी दे रखी है? Twenty five one by seven ये हमें वॉल्यूम दे रखी है, मतलब ये पाई आर स्क्वायर एच की वैल्यू दे रखी है और हमसे हाइट पूछ रखी है। देखो हमें बोल रखा है इसकी जो हाइट होगी वो रेडियस के ही बराबर है। जो हाइट है वो रेडियस के ही बराबर है। पहले तो इसको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। सेवन इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है? वन सेवेंटी फाइव और one seventy five plus one, one seventy six, तो one seventy six by seven बराबर पाई। अब जो रेडियस है वो हाइट के ही बराबर है, तो आर स्क्वायर को हम एच स्क्वायर लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई एच। तो क्यों ना हम इसको ऐसे नहीं लिख सकते, one seventy six by seven बराबर पाई इंटू एच क्यूब लिख सकते हैं। तो यहाँ से एच क्यूब की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एच क्यूब की वैल्यू हो जाएगी one seventy six by seven upon pi, मतलब ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ऊपर चला जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। अब ये कितने टाइम चला जाएगा? ट्वेंटी टू एट जा होता है वन सेवेंटी सिक्स, तो एच क्यूब एट आ गया, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई? टू, ठीक है। एच की वैल्यू कितनी आ गई? टू, तो हाइट है हमारी टू सेंटीमीटर। कितना इजीली सॉल्व हो गया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, a solid is in form of a cylinder. Solid जो है वो सिलेंडर की फॉर्म में है, तो बना देते हैं सिलेंडर की फॉर्म में, ठीक है। ये हो गया सिलेंडर की फॉर्म में, ठीक है। विद हेमिस्फेरिकल एंड्स, तो हेमिस्फेरिकल एंड्स भी हमने बना दिए। The total height of the solid is 20 centimetre, तो टोटल हाइट जो है सॉलिड की वो कितनी है? 20 सेंटीमीटर, मतलब ये हमें दे रखा है 20 सेंटीमीटर हमें दे रखा है, ठीक है। And diameter of the cylinder is seven, diameter का मतलब आ, ये हमें सेवन दे रखा है, ठीक है, ये हमें पूरा सेवन दे रखा है, मतलब रेडियस हो जाएगी सेवन बाई टू। फिर हमें बोल रखा है find the volume of the solid. देखो वॉल्यूम ऑफ द सॉलिड निकालनी है तो सीधी सी बात है वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर निकालो, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर निकालो, plus two times of volume of hemisphere निकालो, क्योंकि दो हेमिस्फेयर है। ये आंसर आ जाएगा। वॉल्यूम ऑफ़ सिलेंडर का फॉर्मूला होता है pi r square h pi r square h plus two times of volume of hemisphere का फॉर्मूला क्या होता है? वॉल्यूम ऑफ़ हेमिस्फेयर होता है two by three pi r cube. Value रख दो, आंसर आ जाएगा। तो पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven r तो radius of cylinder seven by two तो सेवन बाई टू का स्क्वायर कितना होता है? सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड टू टू जा फोर। और हाइट कितनी है? हाइट है हमारी आ, कितनी हाइट है? सिलेंडर की हाइट निकालनी है ना। अच्छा ये तो पूरी हाइट है ना सॉलिड की, ये पूरी हाइट है ट्वेंटी। अब सिलेंडर की हाइट अगर हमें निकालनी है, देखो ये इंटरेस्टिंग चीज़ है, सिलेंडर की हाइट कैसे आएगी? देखो ये जो पोर्शन है ना, ये सिलेंडर की रेडियस जो होगी वही हमारी क्या होगी? हेमिस्फेयर की रेडियस होगी। तो सिलेंडर की रेडियस है सेवन बाई टू, तो हेमिस्फेयर की रेडियस भी क्या हो जाएगी? सेवन बाई टू। मतलब ये वाला पोर्शन भी हमारा सेवन बाई टू है और ये वाला पोर्शन भी हमारा सेवन बाई टू है। इसका मतलब है seven by two plus seven by two कितना होता है? सेवन। तो ट्वेंटी में से अगर सेवन माइनस कर दो तो ये वाला पोर्शन हमारा आ जाएगा थर्टीन। क्लियर हुआ? तो ये थर्टीन दे रखी है हाइट, ठीक है, ये गलती मत कर देना कि हाइट को ट्वेंटी ले लेना। तो टू टू जा फोर अपॉन थ्री, पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर, आर हमारा अगेन वही है, रेडियस कितनी है सेवन बाई टू, तो सेवन बाई टू का क्यूब। इसको सॉल्व करो, यहाँ से आंसर आ जाएगा, बड़ा ही सिंपल, ठीक है। तो यहाँ से आंसर आ जाएगा, दोनों का सम कर देना जो जो वैल्यूज आएँगी, और फिर यहाँ से हमारा आंसर निकल जाएगा। बड़ा इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ो कि a solid is in the shape of a right circular cone. एक सॉलिड है जो राइट सर्कुलर कोन है, तो सरमाउंटेड ऑन अ हेमिस्फेयर। देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन दे रखा है कि एक हेमिस्फेयर है, उसके ऊपर कौन सरमाउंट हो रखा है। <clears throat> तो यहाँ पे बना देते हैं हम, सबसे पहले तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक हेमिस्फेयर बना देते हैं। ये हो गया हमारा हेमिस्फेयर, और इसके ऊपर क्या है हमारा कोन है, सरमाउंट हो रखा है, ये हमारा आ गया कोन इस तरह का। ये हमें बोल रखा है the radius of each of them being seven centimetre. अब जो सीधी सी बात है, अब जो कोन होगा उसकी रेडियस भी कितनी है, सेवन है, और जो हेमिस्फेयर है उसकी रेडियस भी कितनी है, सेवन है। यहाँ से इसको ज्वाइन कर देते हैं, इसकी हाइट आ जाएगी कोन की। The height of the cone is equals to its diameter. Okay, देखो रेडियस अगर कोन की सेवन है तो डायमीटर कितना हो जाएगा, फोर्टीन, तो हाइट डायमीटर के बराबर है। Find the volume of the solid, इस सॉलिड की वॉल्यूम बतानी है। देखो सीधी सी बात है, सो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड हमारा बराबर हो जाएगा volume of cone plus volume of hemisphere.
राइट। और वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होती है, वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला होता है one upon three pi R square H. और वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर कितना होता है, two by three pi R cube, यही तो होता है फॉर्मूला। फटाफट वैल्यूज रखते हैं, वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven, radius of cone, cone की रेडियस कितनी है सेवन, तो सेवन मल्टीप्लाई सेवन, और हाइट कितनी है कोन की fourteen, plus two by three, फिर अगेन पाई की value twenty two by seven, R, R कितना है सेवन, तो seven multiply seven multiply seven, इसको सॉल्व कर दो आंसर आ जाएगा। तो सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, ठीक है, सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, सेवन से सेवन कैंसिल हो गया। अब देखो, अब ये सॉल्व करना टफ पड़ रहा है ना, नहीं पड़ेगा, क्यों, ट्वेंटी टू कॉमन ले लो, थ्री कॉमन ले लो, सेवन कॉमन ले लो, अंदर कितना बचेगा twenty two seven three common ले लिया, सेवन, इस फोर्टीन को हम क्या लिख सकते हैं, फोर्टीन को हम लिख सकते हैं सेवन बाई टू, एक और सेवन कॉमन ले लो, एक और सेवन कॉमन ले लो, तो यहाँ पर बचेगा टू। देखो ट्वेंटी टू कॉमन आ गया, सेवन सेवन कॉमन आ गया, थ्री कॉमन आ गया, टू बचेगा। यहाँ से देखो ट्वेंटी टू बाई थ्री, ये कॉमन आ गया, ये कॉमन आ गया, सेवन सेवन कॉमन आ गया, यहाँ पे बचेगा टू। तो ये हो गया twenty two by three multiply seven multiply seven multiply four. अब कुछ कैंसिल हो सकता है नहीं, तो twenty two by three multiply fourteen nine multiply four. अब तो इसको सॉल्व ही करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ से आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। कैलकुलेशन आप खुद कर लेना, मैं बस कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ कि बोर्ड में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a solid toy is in the form of a hemisphere surmounted by a, uh, right circular cone of same radius. ठीक है, देखो अच्छे क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, क्वेश्चन में बोल रखा है कि एक सॉलिड टॉय है जो किसकी फॉर्म में, हेमिस्फेयर की फॉर्म में, surmounted by a right circular cone. I think ये पहले वाले क्वेश्चन की तरह ही है बिल्कुल। देख लेते हैं इसको एक सेकेंड ना, डुप्लीकेट कर लेते हैं। तो <clears throat> एक काम करते हैं ना, यहाँ पे मैं बना, बना देता हूँ इसको। तो ये मैंने बनाया कटोरा, मतलब हेमिस्फेयर ना, और ये हो गया कोन, ये हो गया हमारा कोन, ठीक है। ये हो गई हमारी कोन की हाइट, क्लियर। अब देखो, अब हमें क्वेश्चन में क्या-क्या गिवन है वो देखते हैं। A solid toy is in the form of, ठीक है, ये हो गया, of right circular cone same radius, अब रेडियस सेम हो गई, ठीक है। The height of the cone is 10 centimetre, तो ये हमें दे रखा है 10 height, and the radius of its base is 7, मतलब रेडियस दे रखी है 7। Determine the volume of the toy, toy की वॉल्यूम बतानी है। Also find the area of the coloured sheet required to cover the toy. अब इसका टॉय को अगर मेरे को कवर पैक करना है तो कितनी, आ, एरिया की शीट चाहिए मेरे को। ये चाहिए तो बाद में हम देखेंगे। फ़िलहाल हम देखते हैं वॉल्यूम क्या है टॉय की। तो टॉय की जो वॉल्यूम होगी, ठीक है, वो किसके बराबर होगी? Volume of cone plus volume of hemisphere, right. अब मेरे को ये बताओ वॉल्यूम ऑफ़ कोन किसके बराबर होती है? वॉल्यूम ऑफ़ कोन होती है one upon three pi r square h, और वॉल्यूम ऑफ़ हेमिस्फेयर किसके बराबर होती है? Two by three pi r cube. देखो board ना कोन पे, हेमिस्फेयर पे और सिलेंडर पे सबसे ज्यादा फोकस करता है, कोन, हेमिस्फेयर और सिलेंडर पे। तो इन तीन के फॉर्मुलाज आपको अच्छे से याद होने चाहिए, कर्व्ड सरफेस का, टोटल सरफेस का, वॉल्यूम का, क्योंकि इनसे क्वेश्चन बनने के चांसेस ज्यादा होते हैं। देखो रेडियस तो दोनों की सेम ही है, तो हम यहाँ से आर कॉमन ले सकते हैं। अगर रेडियस अलग अलग होगी तो आपको इस एक को आर और एक को कैपिटल आर मान के चलना होगा, ये चीज ध्यान रखना। अभी तक हमने जितने क्वेश्चन किए हैं रेडियस सेम थी, तो मैं एक ही ले रहा हूँ स्मॉल are. But अगर रेडियस अलग अलग होगी तो एक को कैपिटल आर एक को स्मॉल are, ठीक है, या तो एक को आर और एक को आर डैश, इस तरह से मान के चलना है। अब रेडियस सेम है तो कॉमन भी आ, आ ही सकती है यहाँ से। क्या कॉमन आ जाएगा? वन अपॉन थ्री कॉमन आ जाएगा, पाई कॉमन आ जाएगा, आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, राइट। अंदर कितना बचने वाला है? एच प्लस आर, नहीं एच प्लस टू आर बचेगा ना, क्योंकि टू भी तो नहीं आया, एच प्लस टू आर. यहाँ से वैल्यूज निकाल लेते हैं फटाफट जरा। तो वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven, radius कितनी दे रखी है? सेवन है ना, तो सेवन मल्टीप्लाई सेवन, और हाइट कितनी दे रखी है? टेन, तो टेन प्लस और टू सेवन जा फोर्टीन। यहाँ से सॉल्व कर लो, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा? Twenty two into seven upon three, और ये टेन इंटू फोर्टीन कितना होता है? ट्वेंटी फोर, थ्री वन जा थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा twenty two multiply seven eight जा फिफ्टी सिक्स, तो twenty into twenty two into fifty six कितना होता है? वन टू थ्री टू, कितना सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि वॉल्यूम है तो क्यूब लिखना है, ये ध्यान रखना है, यूनिट्स का ध्यान रखना है। यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर मत लिख देना क्योंकि एरिया नहीं निकाल रहे, वॉल्यूम निकाल रहे। देखो अब जब हमसे पूछा है ना कि अगर हमें इस टॉय को रैप करना है किसी शीट से तो कितना एरिया की शीट हमें रिक्वायर्ड है, तो जब भी एरिया पूछेंगे, शीट पूछेंगे, शीट के बारे में पूछेंगे, कवर करना है, तो ध्यान रखना कर्व्ड Surface एरिया जितना होगा उतनी शीट तो रिक्वायर्ड होगी। तो इन शॉर्ट वो कहना चाह रहे हैं कर्व्ड Surface एरिया बताओ टॉय का। तो area of sheet required, area of sheet required क्या आ जाएगा? Curved surface area of cone plus curved surface area of hemisphere. तो curved surface area of cone का फॉर्मूला क्या होता है? पाई आर एल, ठीक है। और curved surface area of hemisphere का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Two pi are square. तो यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। देखो क्या क्या कॉमन आ सकता है, पाई कॉमन आ सकता है, आर कॉमन आ सकता है, यहाँ पर बचेगा एल, यहाँ पर बचेगा टू आर. अब देखो हमें आर पता है, एच पता है, एल निकालना है, तो एल क्या होता है? H square plus r square का अंडर रूट। तो एच कितना है? टेन, टेन का स्क्वायर कितना होता है? हंड्रेड। आर कितना है? सेवन, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, तो एल आ जाएगा under root one forty nine. L कितना आ जाएगा?
अंडर रूट 149 और अंडर रूट 149 किसके बराबर होता है? 12 पॉइंट समथिंग के बराबर होता है क्योंकि 12 का स्क्वायर 144, 13 का स्क्वायर 169 तो 149 कहाँ पे लाई करेगा? 12.24 समथिंग लाई करेगा। तो ये आ जाएगा पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन are आ गया सेवन एल की वैल्यू आ गई 12.2 सेवन की जगह 12.2 ये 12.24 की जगह 12.24 और two into R two seven जा फोर्टीन तो सेवन से सेवन कैंसिल ये आ गया 22 और ये कितना आ गया? ट्वेल्व और twelve twenty four twenty five twenty six point two four ठीक है? तो यहाँ से आई थिंक हमारा एरिया कितना आ जाएगा? ट्वेंटी ट्वेंटी कितना होता है? Four hundred five hundred something आएगा फाइव हंड्रेड सेवेंटी फाइव समथिंग आएगा सेवेंटी सिक्स समथिंग ठीक है? पॉइंट फोर जो board की आंसर की है, उसमें इसका आंसर दे रखा है five seventy six point four something दे रखा है। तो ये इसका आंसर आ गया, ठीक है? तो कंफ्यूज नहीं होना है कि उन्होंने शीट का पूछ रखा है तो क्या निकालना है। अब देखो जितना उसका कर्व सरफेस एरिया होगा उतनी तो शीट लगेगी तो बस कर्व सरफेस एरिया निकाल के बता दो। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन इसी का सेकंड पार्ट है, बोल रखा है a solid iron pole consist of a cylinder of height 220 centimetre ठीक है and base diameter 24 centimetre which is surmounted by another cylinder of height 60 centimetre and radius 8 centimetre बढ़िया, ठीक है। उन्होंने क्या बोल रखा है? उन्होंने बोला है कि एक आपके पास सिलेंडर है, ये एक सिलेंडर है आपके पास, ठीक है, और इस सिलेंडर के बारे में उन्होंने इंफॉर्मेशन दे रखी है। इंफॉर्मेशन क्या क्या दे रखी है कि ये जो सिलेंडर है इसकी हाइट कितनी है? 220 सेंटीमीटर, इसका डायमीटर है 24, तो इसकी रेडियस है कितनी? 12, ये दे रखी है, और डायमीटर पूरा 24 है। Which is surmounted by another cylinder of height, तो यहाँ पर हमें एक और सिलेंडर दे रखा है, ठीक है, इस सिलेंडर के ऊपर एक और सिलेंडर रखा हुआ है, और इस सिलेंडर की जो हाइट है वो हमें दे रखी है 60 सेंटीमीटर, तो ये तो हमें दे रखा है 60 सेंटीमीटर, और रेडियस दे रखी है 8, मतलब ये दे रखा है 8, क्लियर। और बोल रखा है find the mass of the pole, इस पूरे का हमें मास निकालना है, और हिंट दे रखी है given that one centimetre cube of iron का जो मास है वो 8 ग्राम है। देखो 1 सेंटीमीटर क्यूब आयरन का मास 8 ग्राम है, मतलब ये वॉल्यूम है, मतलब एक यूनिट वॉल्यूम का मास जो है वो 8 है, ठीक है, एक यूनिट वॉल्यूम का मास 8 ग्राम है, तो टोटल वॉल्यूम निकाल लो ना, इसकी क्या दिक्कत है, टोटल वॉल्यूम निकाल के ऐड कर दो और उसमें मल्टीप्लाई कर दो 8 से, आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वी वन निकालते हैं, वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट सिलेंडर, ये वी वन है और ये वी टू है, ठीक है। तो वॉल्यूम वन का मतलब है जो नीचे वाला सिलेंडर है उसकी वॉल्यूम, तो फॉर्मूला हो जाएगा पाई, ये हो जाएगा आर वन स्क्वायर और ये एच वन। अब मैंने आर वन एच वन इसलिए लिखा है, दोनों सिलेंडर की हाइट और रेडियस अलग अलग है, तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू बाई सेवन, ठीक है, आर वन कितना है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का स्क्वायर ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, और हाइट कितनी है टू ट्वेंटी, ये आ गया।
इसको सॉल्व करना है, यहाँ से आंसर आएगा। फिर हम निकालते हैं we to ये हो जाएगा pi R two square into H two तो पाई की वैल्यू आ गई twenty two by seven R two कितना हो जाएगा? रेडियस है एट एट है? सिक्स है एट है। एट इंटू एट और हाइट कितनी है? सिक्सटी तो यहाँ से आंसर आ जाएगा। दोनों की वॉल्यूम को ऐड कर दो, ठीक है? देखो, मैं यहाँ से वीडियो पॉज करके एक बार इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेता हूँ ताकि आंसर तक एग्जैक्टली पहुँचा जा सके, ठीक है? तो देखो, ये आ गई हमारी फ़र्स्ट सिलेंडर की वॉल्यूम 99475.2 सेंटीमीटर स्क्वायर और ये आ गई हमारी सेकंड सिलेंडर की वॉल्यूम 12057.6 दोनों की वॉल्यूम को ऐड कर दिया मैंने तो टोटल वॉल्यूम आ गई इतनी। अब उन्होंने बोल रखा है इतने सेंटीमीटर क्यूब कि वन सेंटीमीटर क्यूब का जो मास है वो एट ग्राम है। दे रखा है ना, वन सेंटीमीटर क्यूब का मास एट ग्राम है तो इतने सेंटीमीटर क्यूब का मास कितना होगा? मल्टीप्लाई बाय एट कर दो तो जितना भी मल्टीप्लाई करके आएगा वो हमारा आंसर आ जाएगा। आंसर आएगा eight nine double two six two point four gram, ठीक है? इतना मास आएगा इस आयरन पोल का। सो, इस तरह से हम अपना आंसर कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो इसी लेवल के क्वेश्चंस board एग्ज़ाम में पूछे जाएँगे, बिल्कुल पूरा लेटेस्ट क्वेश्चन है। देखो ये वाला क्वेश्चन 19 में पूछा गया था, इससे पहले वाला 20 में पूछा गया है ना, ये 20 में पूछा गया था, इससे पहले वाला 2023 में पूछा गया था, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था, फिर 2019 में पूछा गया था दूसरा वाला, ये 2023 के ही क्वेश्चन है लेटेस्ट, ठीक है। ये 2023 दिल्ली में पूछा गया था, ठीक है। ये देखो 2022 में पूछा गया था, 2018 में पूछा गया था, सारे बिल्कुल एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन है। पेपर का लेवल इसी ऐसा ही रहने वाला है, इससे ज़्यादा टफ पेपर नहीं आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन सबसे कैलकुलेटिव क्वेश्चन होते हैं, बस इनमें टाइम लगता है, बाकी लेवल इतना ही रहने वाला है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन हमारा ऑल इंडिया 2013 में आया था, बट ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। क्या बोल रखा है कि water is flowing through a cylindrical pipe. Water जो है वो एक सिलेंड्रिकल पाइप के थ्रू क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है, जिसका इंटरनल डायमीटर है two centimetre into a cylindrical tank of base radius 40 centimetre at the rate of a. Determine the rise in the level of water in tank in half an hour. तो हाफ आवर में कितना लेवल राइज हो जाएगा? ये क्वेश्चन आपका ऑल इंडिया 2013 में पूछा गया था। देखो इतने क्वेश्चंस मैंने एक लेवल आपको बता दिया है, ठीक है, एक एनालिसिस करके बता दिया है कि देखो इसमें मैंने ज़्यादा क्वेश्चंस जो रिपीट हो रखे हैं वो मैंने इसलिए लाए क्योंकि हर एक टाइप का मैं एक क्वेश्चन करा करा चुका हूँ, ठीक है। अब ज़्यादा क्वेश्चन कराऊँगा वो इसी के जैसे होंगे बिल्कुल। तो जितना हमें इंफॉर्मेशन गेन करनी थी, जो चीज़ हमें सीखनी थी वो हमने इतने क्वेश्चंस में सीख ली है, राइट। अब जो एक क्वेश्चन ये बच रहा है ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है, प्रैक्टिस क्वेश्चन एक तरह से। देखो इसका आंसर आपको जो है वो <clears throat> कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका आंसर कितना आ रहा है, और ये अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल एकदम स्टार लगा लो, ठीक है। एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ा है कि इस क्वेश्चन को आपको आ, करके बताना है ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। आपने जितना अभी तक सीखा है, ठीक है, इसके बेसिस पे आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करके बताना है। ये ऑल इंडिया 2013 में पूछा गया था। सो, फिर मिलेंगे हम किसी एक नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम एक नए चैप्टर का एनालिसिस करेंगे उसके board के क्वेश्चंस का।